देखें यहां पे पूरी भीड है यह सारे के सारे लोग जो यहां है नियाय मांग रहे हैं क्यूं क्यूंकि एक गल्ले ट्युवा को जान से जान से मारा गया है धमकाया गया है पूरे परिवार को धमकाया गया है एक व्यक्ति को मारा गया है और यहां कोई कारवाई नहीं हो रही है जो मास्टर माइंड है जिसने करवाया है उसके खिलाब कोई कारवाई नहीं हो रही है SP यहां के Mastermind पर कारवाई नहीं कर रहे है चोटे-चोटे लोगों को पकड़ रहे है इसलिए यहां पर लोग गुस्सा है मैं चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश में हर वर्ग की इज़त हो हर वर्ग की रिस्पेक्ट हो और न्याय सब को मिले इसलिए मैं यहां आया हूँ और हम इसमामले को नहीं छोड़ने वाले हैं जब तक इस परिवार को नयाय नहीं मिलेगा तब तक हम पीछे नहीं हटने वाले हैं इसमें यहां पर क्या हुआ है मैंने परिवार से बात की माता जी से बात की उन्होंने कहा कि छोटा बेटा बाल काटता है छे साथ बार युवा आए उसके पास और उन्होंने उससे बाल कटवाए और पैसे नहीं दिये आखरी बार पैसे नहीं दिये तो लड़के ने कहा कि देखिए आज आप मेरे को पैसे दे दीजे और उसके बाद उसके भाई की हत्या की हो तो ख्लीर कट अन्याय हुआ है परिवार के खिलाफ समाज के खिलाफ अन्याय हुआ है और इसको रेक्टिफाइ करना पड़ेगा मतल बात समझा इन्याय मिलेगा इनको फासी दो ये कानून के पर है ये मेरा काम नहीं है मगर कानून लागू करवाना दबाव डालना वो मेरा काम है मैं मैं यहां पीछे नहीं हटूंगा दलित परिवार है इसी लिए यह हो रहा है मैं इस इंसिडेंट में आया हूं मैंने करी है यहां पर मैं करना चाहता हूं इसलिए मैं इनका मामला उठाने आए सुप्रिम कोट ने डॉक्टर से का है कि इस मामले में आया हूं आप मैं जानता हूं कि आप इस मामले को ठोड़ाना नहीं चाहते हो अब डिस्ट्रैक्ट कराना चाहते हूं कि आप डलेतों की बात नहीं रखना चाहते हैं आप दलेतों की बात नहीं रखना चाहते हैं और मैं यहां दलेतों की रक्षा करने आया हूं, उनकी बात उठाने आया हूं, इसलिए मैं डिस्ट्रेक्शन अलाउनी करूं